coding की सबसे बड़ी खूबसूरती पता क्या है? आप एक application बना सकते हैं वो भी सिर्फ चौदह लाइना कोडां दियाँ लिख के, यानी कि सिर्फ फोर्टीन लाइंस ऑफ कोड्स के अंदर आप अपनी पूरी की पूरी application डेवलप कर सकते हैं और वो कुछ इस तरीके से दिखेगी। ये आपकी एक ऐप है जो सिर्फ चौदह लाइनों से लिखी हुई है, फोर्टीन लाइंस ऑफ कोड से। आपने क्या करना है, यहाँ पे अपनी ओपन एआई की की डालनी है जो मैंने पहले लिखी हुई है। यहाँ पे मैं एंटर करता हूँ and now I can ask anything. मैं यहाँ से पूछता हूँ how can I learn coding for python, ठीक है। मैं कमांड एंटर या कंट्रोल एंटर पे प्रिंट करता हूँ या यहाँ पे सबमिट कर दूँ, दोनों में से कोई भी चीज़ ये ऐप रन करेगी and it will work as a chat GPT और मुझे यहाँ पे आंसर मिल जाएगा which I can utilize for later studies. और बिलीव मी, ये सिर्फ फोर्टीन लाइंस ऑफ कोड के साथ मैंने सारी ऐप बनाई है। मैं अभी आपको दिखाता हूँ वो चौदह लाइनें कौन सी हैं। सबसे पहले आपने क्या करना है, फोल्डर कोई भी आप अपना चूज़ कर लें। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैंने streamlit के अंदर जो गिटहब की रेपोजिटरी मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, वहाँ पे अगर आप जाएँ तेरह streamlit के अंदर नंबर पाँच लैंग चेन को यूज़ करते हुए फोर्टीन लाइन्स ऑफ कोड के साथ मैंने ऐप बनाई है जिसका नाम रखा है मेन डॉट पाई। आप इसके अंदर पहली लाइन होगी कि streamlit को इंपोर्ट करें, दूसरी लाइन होगी ओपन एआई को एल एल एम मॉडल को इंपोर्ट कर लें, ठीक है। टाइटल मैंने रख दिया quick start app. Open AI की की मैंने मांग ली जो लेफ्ट साइड पे मैंने आपको दिखाई हुई थी, विच वर्क्स लाइक दिस. यहाँ पे आपने अपने एआई की की अपने कस्टमर से या अपने क्लाइंट से कहना कि यहाँ पे डाल दें and here you can write down your question. ये मैंने नाम लिखा हुआ है and it actually works with the submit button and at the end we have answers. तो मैं आपको ये दिखाता हूँ। यहाँ से आप क्या करते हैं, अपना कोई भी जो इनपुट आती है वो इनपुट टेक्स्ट आप लेते हैं जो मैंने बॉक्स के अंदर लिखा था, उसको इस एल एल एम से गुजारते हैं। ये मैंने टेम्परेचर दिया हुआ है पॉइंट सेवन का, which is little bit different. आप इसको चेंज भी कर सकते हैं और यहाँ पे ए पी आई की की जो है वो डायरेक्टली आप यहाँ से पूछ लेते हैं, ठीक है। So people can actually give you that A P I key on your app. फिर आप क्या करते हैं, उस पर एल एल एम मॉडल को रन करते हैं और तो ये आपके पास जनरेट रिस्पॉन्स वाला एक प्रॉपर फंक्शन आ जाता है। फिर आप क्या करते हैं, आपके पास जो भी फॉर्म आपने दिया है, फॉर्म का मतलब होता है कि आपके पास जो एरिया है जहाँ पे आपने लिखना है, दिस वन, ठीक है। मैं अगर इसको रिफ्रेश करूँ तो this area is kind of form. तो आप फॉर्म को यहाँ पे इंटर करते हैं, इनपुट पूछते हैं यूज़र से, सबमिट करते हैं and then you can actually have the text from user in text area और उसको सबमिट कर देंगे फ्रॉम फॉर्म सबमिट बटन। अगर ओपन एआई की की एस के से स्टार्ट होती है दैट्स गुड, अगर स्टार्ट नहीं होती इसका मतलब की जो है वो गलत है, तो हम ये वार्निंग प्रिंट कर देते हैं कि अपनी की डालें, ठीक है। अगर वो की सही है तो उसको यूज़ करके आप जनरेट टेक्स्ट रिस्पॉन्स कर लेते हैं। तो सिंपली ये फोर्टीन लाइंस ऑफ कोड के अंदर एक ऐप बनी है जो क्विक स्टार्ट ऐप है, सिमिलर टू चैट जीपीटी। अब इसके फंक्शन को हम और भी यूटिलाइज कर सकते हैं, इसको और भी कम कर सकते हैं कि आप बजाय इसके कि लोगों से पूछें कि ओपन एआई की की दें, इसको आप कमेंट आउट कर दें और यहाँ पे आप अपनी ओपन एआई की की जो है वो खुद से पेस्ट कर दें स्टार्टिंग विद एस के। तो लोगों से पूछने की आपको ज़रूरत ही नहीं है। मैं इसको सेव करता हूँ। जैसे मैंने सेव किया I can rerun the app और यहाँ पे लेट मी सी, इसको रिफ़्रेश करते हैं। Okay, so there is something wrong in the code, तो मैं यहाँ पे वापस जाता हूँ। यहाँ पे मैंने दो ब्रैकेट्स डाल दी थी, that was the error hopefully, and let's see if it's working fine. यहाँ पे open A I API key is not defined, still that error is coming. So you can actually, what you can do instead of, uh, asking people कि ये वाली की दें, open AI key dot start with this one, that's good. तो आप सिंपली यहाँ से ओपन ए आई की की लोगों से मांग सकते हैं यूजिंग दिस थिंग। तो बजाय इसके कि आप यहाँ से, अ, ओपन ए आई की की मांगे जो मैंने आपको पहले बोला था, so you can, what you can do, you can actually paste here the OpenAI key जो मेरी की है, and I can copy this thing here, और जो की है इसके अंदर इसको मैं कुछ इस तरीके से स्टोर कर देता हूँ। Now the app doesn't need any API key here, क्योंकि जो मैंने प्रोवाइड किया वही लोग यूज़ कर सकते हैं directly, and then they can work on this. For example यहाँ पे मैं लिखता हूँ what is the capital of Pakistan, तो it will answer me the capital of Pakistan is Islamabad. So this is how it can work. लेकिन मसला क्या है, यहाँ पे जो मैंने की दी है it is visible to everybody, और वो ये इस की, की का मिस यूज़ कर सकते हैं। सो इस वजह से हम की नहीं देते यहाँ पे, और हम उनसे यूज़र से कहते हैं कि आप अपनी की खुद से लें। और ए पी आई कीज़ कहाँ पे जाती हैं, कहाँ से मिलती हैं, आपको पता है कि चैट जी पी टी की या ओपन ए आई के अंदर आप अपनी ए पी आई की बना सकते हैं using this A P I key function of OpenAI, और ये पाँच डॉलर तक आपको फ्री देते हैं। Otherwise you have to add your credit card, और बहुत सस्ती इनकी ए पी आई कीज़ मिल जाती हैं। तो जो अभी मैंने की आपको यूटिलाइज़ करके दिखाई है, ये मैं यहाँ से डिलीट भी करने वाला हूँ, तो शौक़ ना बने हो क्योंकि ये की काम नहीं करनी आपके लिए, you have to generate your own key as well. तो ये थी जनाब वाला ऐप जो चौदह लाइंस ऑफ कोड के कोड्स के अंदर आप अपनी ऐप को डेवलप कर सकते हैं। इस ऐप का कोड जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अगर आप इसको डिप्लॉय करना चाहते हैं you can actually run pip reqs, और इसके थ्रू आपकी रिक्वायरमेंट की फाइल बन जाएगी। I can show you that one as well. तो मैं इसको बंद करता हूँ इस ऐप को, एंड, uh, एल एस करने के बाद ये मेरे पास सारी चीज़ें हैं। मैं यहाँ पे सिर्फ pip R E Q S pip reqs, यहाँ पे पिप रिक्वायरमेंट्स की बेस पे इसको रन करता हूँ। It will generate a requirements file here. तो मुझे क्या क्या चाहिए, ये दो लाइब्रेरीज चाहिए which can help me to generate this app. This is all about जनाब आपकी ओपन ए आई लैंग चेन की बेस पे एक शॉर्टेस्ट ऐप बनाने का बेहतरीन तरीका which works similar to ChatGPT. अगले लेक्चर्स के अंदर मैं आपको बताऊंगा how can you actually hide your API keys. यहाँ तक के लिए इतने, लाइक कर दें, शेयर कर दें, and please do subscribe this channel as well. Take care. अल्लाह हाफिज़।